आज का जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं वो है class 11th computer science with Python का प्रैक्टिकल नंबर 5 का सेकंड पार्ट। हेलो एवरीवन, मैं हूं sumit kumar nager और computer GuruHub में आपका स्वागत है। आज का जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं वो है class 11th computer science with Python का प्रैक्टिकल नंबर 5 का सेकंड पार्ट। जो हम डिस्कस करेंगे आज वो है write a program to input the value of x and n and print the following series. और सीरीज हो गई हमारी 1 minus x plus x square minus x cube plus x raise to power 4 and so on and so forth. तो सेम प्रैक्टिकल जो था हमने कल की क्लास में भी किया था। कल की क्लास में जो हमने प्रैक्टिकल किया था, जब मैंने आपको बताया था, हमने इस वाली सीरीज के ऊपर काम किया था और आज जो प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं हम वो इस वाली सीरीज के ऊपर काम करने जा रहे हैं। तो कल की सीरीज में और आज की सीरीज में बस जो बेसिक डिफरेंस है वो ये डिफरेंस है कि एक प्लेस पर माइनस साइन आ रहा है और एक प्लस प्लेस पर प्लस आ रहा है, एक पर माइनस आ रहा है और एक पर प्लस आ रहा है। तो कल की क्लास अगर आपने मेरी देखी है तो कल की क्लास में मैंने आपको डिस्कस किया था और मैंने आपको तीन मेथड बताए थे कि जिसके थ्रू हम ये सारा काम कर सकते हैं। तो आज भी मैं क्या करूंगा, इसी चीज़ को करने के लिए आपको तीन मेथड बताऊंगा। सेम जो अप्रोच हम अब तक सीरीज़ में यूज़ करते आ रहे हैं हम सेम वही सीरीज़ यूज़ करेंगे। और इस प्रॉब्लम को समझ सॉल्व करने से पहले हम समझ लेते हैं कि हमारी प्रॉब्लम क्या है। तो उसके लिए मैं आपको अपना जो है इसको थोड़ा सा अच्छे तरीके से करके बता देते हैं कि ये जो है हमारी एक्चुअल में प्रॉब्लम है कि यहाँ पर जो है अभी से दिखा नहीं है तो कलर में इसका चेंज कर देता हूँ। तो ये जो है हमारी मेन प्रॉब्लम है जिसको हमें सॉल्व करना है और यही वाली प्रॉब्लम जो थी हमने कल वाली क्लास में भी सॉल्व की थी, पर डिफरेंस जो मेन डिफरेंस हमारे पास था बस वो यही था कि यहाँ पर एक हर जगह प्लस का साइन था, कहीं पर बीच बीच में माइनस का साइन नहीं आ रहा था, तो हमें इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो सेम अप्रोच जो हमने कल वाले क्लास में यूज़ की थी हम आज भी वही अप्रोच यूज़ करेंगे और उसके अकॉर्डिंगली मैं आपको बता दूंगा कि ये क्वेश्चन सॉल्व करने का छोटा सा तरीका है। अगर आपने मेरी कल वाली क्लास की वीडियो नहीं देखी है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप कल वाली क्लास की वीडियो देख लीजिए। अगर आप वो वाली वीडियो देख लेते हैं तो ये वाला प्रोग्राम आप विद इन 2 सेकंड में कर देंगे, क्योंकि उसके और इस प्रोग्राम के बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं है, बस एक वेरिएबल की वैल्यू चेंज होनी है। तो हमारी जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट थी, प्रॉब्लम स्टेटमेंट हमें यही कह रही है कि write a program to input the value of x and n. तो ये दो चीज़ होगी जो हमारे पास जो है एक्स और एन आएगा, तो वो चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। तो जैसे कि पिछली क्लास में भी आपको मैं बताता आ रहा हूँ कि प्रोग्रामिंग करने से पहले हमें सोचना पड़ता है कि प्रोग्राम को कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा। तो सबसे पहले जो हमारा प्रोग्राम करेगा वो क्या करवाएगा, इनपुट कराएगा value of x and n, और उसके साथ साथ जो वो चीज़ शो करेगा वो ये चीज़ें शो करेगा कि सबसे पहले यूज़र के पास प्रोग्राम की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि उसने काम किया है तो क्या करना है, ताकि उसके पास जो है वो एकदम से कंसेप्ट क्लियर हो जाए। तो ये इसको अगर मैं अगर कंसिडर करूं, ये मेरा स्टेप वन है तो ये मेरा स्टेप टू हो सकता है। फिर इससे पिछले क्लासेस में जब हमने बात की थी एक्स रेज टू पावर को हमने सॉल्व किया था, और इससे पिछली क्लास में भी जब हमने सीरीज को सॉल्व किया था तो उसके अंदर जो था इसी प्रोग्राम को हमने दूसरे तरीके से ऑब्जर्व किया था कि इस प्रोग्राम को करने के लिए जो हमने शॉर्टकट ट्रिक जो यूज़ की थी, हमने जो था सोचा था कि ये हमारे पास क्या है, अगर इसी को अगर मैं सॉल्व करने के लिए ले जाऊं तो पहले था मेरा ये जो है ये है x की पावर ज़ीरो है, फिर उसके बाद जो है अगली जो टर्म बनेगी वो क्या होगी, x की पावर जो हमारी बनेगी वो वन बनेगी, और उससे अगली टर्म बनेगी x की पावर जो बनेगी वो हमारी टू बनेगी, और इस तरीके से ये सिलसिला चलता जाएगा, और जो कि कहाँ तक चलेगा, x की पावर n तक चलेगा। तो ये सारी सीरीज है हमारी। तो बेसिकली जब हमने कल काम किया था तो कल हमने यहीं पर ये किया था, यहाँ पर प्लस था, यहाँ पर प्लस था, और सारी सीरीज में जो थे हमारे प्लस थे, बस कोई डिफरेंस नहीं था। और इस वाली सीरीज में हमारे पास क्या है, सेम सीरीज है, और यहाँ पर जो है हमारे पास इस एक प्लेस पर क्या है हमारे पास माइनस है, और एक जो है हमारा जो यहाँ पर टर्म आएगी उसके बाद जो यहाँ टर्म आएगी ये माइनस है। तो इस चीज़ को मैं क्या कर सकता हूँ, इस चीज़ को हम एक और सिंपल तरीके से सोच सकते हैं कि जहाँ पर जो है x की पावर वन आ रही है वहाँ वहाँ माइनस करना है। तो इस चीज़ को मैं कैसे सॉल्व कर सकता हूँ कि कल जब हमने कैलकुलेट किया था तो बेसिक डिफरेंस है वो यहाँ पर है, तो क्या हम इसके अंदर एक थर्ड वेरिएबल ले लेते हैं, और मैं ये भी कह देता हूँ कि ये वाली जो टर्म है हमारी, जैसे फर्स्ट वाली है वो वाली टर्म है minus one multiply by कि यहाँ पर है हमारा माइनस वन, माइनस वन की पावर जो है अगर मैं कहूँ ये है हमारी पावर ज़ीरो, इसके साथ जो टर्म हो रखी है x और x की पावर जो है यहाँ पर ज़ीरो। जो अगली टर्म है वो हमारी टर्म क्या है, जो इससे नेक्स्ट टर्म है वो हमारी टर्म ये कहती है कि माइनस वन की पावर यहाँ पर क्या है, फिर उसके बाद है इसकी पावर वन है और इसको हमने मल्टीप्लाई कर रखा है x की पावर वन से। सिमिलर तरीके से जो हमारी नेक्स्ट टर्म बनेगी वो टर्म हमारी बनेगी कि माइनस वन और इसकी पावर जो है हमारे पास क्या होगी, इसकी पावर हो गई हमारे पास two multiply by x raise to power two. तो सिंपल सी सीरीज को अगर मैं इस तरीके से सोच लूं कि सिर्फ माइनस वन इंक्लूडेड है, बाकी सेम का सेम प्रोग्राम यूं का यूं है जैसे हमारा लास्ट वाला प्रोग्राम था। अगर आपने लास्ट वाले प्रोग्राम की वीडियो नहीं देखी है तो मैं रिकमेंड करूंगा आप देख लीजिए। इस प्रोग्राम में और उस प्रोग्राम में कोई भी डिफरेंस नहीं है, बस जो हमें चीज़ करनी है वो x की पावर के साथ साथ माइनस वन की पावर को भी ऐड करना है। तो कल भी हमने इसी चीज़ को करने के लिए तीन मेथड सॉल्व करे थे, तीन मेथड हम आज ही करेंगे और उसी के कॉरस्पॉन्डिंग मैं आपको बता देता हूँ कि पिछली क्लास में मैंने ये सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन की थी कि प्रोग्राम किसी तरीके से काम करेगा, तो ये वाला प्रोग्राम सेम तरीके से काम करेगा। तो प्रोग्राम करने के लिए मैं क्या कर देता हूँ, अपना I D L E open कर लेते हैं और I D L E में मैं जो है आपको प्रोग्राम ओपन करके दिखा देता हूँ। जो हमने जो प्रोग्राम बना रखा है कि जो कल हमने जो प्रोग्राम बनाया था, कल जब हमने इसी क्वेश्चन को सॉल्व करने की चीज़ की थी तो कल वाली सीरीज़ में हमने ये किया था, यहाँ पर प्लस था और उसके बाद plus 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 और यही वाला सारा प्रोग्राम जो था हमारे पास था। आज जो हमें बस चेंज करना है वो यहाँ पर जो है एक टर्म और ऐड हो जाएगी जिसकी वजह से सारा का सारा सॉल्यूशन निकल जाएगा। तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, जो प्रोग्राम है वो हमारा ये वाला प्रोग्राम है, देखिए सेम है एज इट इज़ जैसे हमारा पिछला प्रोग्राम था, ऊपर वाली इंफॉर्मेशन भी है, यहाँ तक भी है, सेम इंफॉर्मेशन है। इवन यहाँ तक देखेंगे हमारे पास सेम इंफॉर्मेशन है, लास्ट में देखेंगे वो सेम इंफॉर्मेशन है, जो बस डिफरेंस पड़ा है वो किस बात से पड़ा है, वो इस बात से पड़ा है। तो इसको अगर हमें सॉल्व करना है तो वो कैसे कर लेते हैं कि सामने अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर भी एक वेरिएबल हमने क्या है जो माइनस वन की पावर कैलकुलेट करनी है, अगर मैं चाहता तो उसको यहाँ पर भी कैलकुलेट कर सकता था, पर वो आपको समझ में नहीं आती। कल वाली वीडियो में मैंने बताया था कि जो कैलकुलेशन होंगी वो किस तरीके से होंगी। अगर आपने अब तक कल वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कल वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि कहाँ पर हमें क्या कर रखा था पिछले प्रोग्राम में। तो इस वाले प्रोग्राम में जो हल्का सा चेंज होगा वो ये क्या होगा हम एक वेरिएबल इंट्रोड्यूस कर देंगे। जैसे ही मैंने यहाँ पर ले लिया माइनस वन, हमें पता है आई की वैल्यू जो भी रेंज देंगे ज़ीरो से शुरू होगी, तो माइनस वन रेंज की पावर ज़ीरो तो वन वैल्यू वैल्यू आ जाएगी। अगर स्क्वायर होता है तो ये प्लस में आ जाएगा और क्यूब होता तो ये माइनस में आ जाएगा। तो हमें बस इतना सा चेंज करना है, j is equal to minus one इसकी पावर आई, तो जैसे जैसे आई की वैल्यू आती रहेगी और बाद में जो के वाली वैल्यू थी वो कल के प्रोग्राम में सिर्फ एक्स स्टार स्टार आई थी और आज के टाइम पे उसमें क्या होगा, एक जे वैल्यू जो है और मल्टीप्लाई हो गई है, बाकी सारे का सारा सेम है। अगर मैं इसी को अगर रन करके दिखाता हूँ तो रन भी जैसे हम करते हैं, तो जैसे कल भी हमने किया था टू और थ्री किया था, तो यहाँ पर देखिए जो वैल्यू है हमारी वो आ गई माइनस फाइव, क्योंकि वन फिर उसके बाद माइनस टू प्लस फोर और माइनस में क्या आ जाएगा हमारे पास एट आ जाएगा। तो वन प्लस फोर फाइव और एट और फोर यहाँ पर जो हमें एट प्लस टू मिलेगा तो वो कितना बचेगा प्लस माइनस का टेन, तो जो हमारा आंसर है वो आ क्या आ जाएगा माइनस फाइव। और इसी चीज़ को अगर हमने दूसरे मेथड से किया था, मैं वो करके दिखा देता हूँ आपको। जैसे हमने जब पावर वाला फंक्शन यूज़ किया था जिसके हम ऊपर हमने काम किया था इंपोर्ट मैथ के साथ, तो मैथ वाली वही सीरीज़ हमें इंपोर्ट करनी है। और मैं यहाँ पर भी आपको कंपैरिजन दिखा देता हूँ कि कल वाले प्रोग्राम में और आज वाले प्रोग्राम में क्या डिफरेंस है। तो कल वाला ये जो था हमारा कल वाला प्रोग्राम था जो हमने किया था, और ये वाला जो है हमारा आज वाला प्रोग्राम है। तो बेसिक अगर मैं कंपैरिजन करूँ तो देखिए आपकी हूबहू सेम टू सेम लाइन है, यहाँ तक भी है, बस हमारा जो एक नया जो वेरिएबल इंट्रोड्यूस हुआ वो है j is equal to one, और यहाँ पर जो है हमने j is equal to, आप इसको इंट्रोड्यूस करें या ना करें इससे कोई डिफरेंस नहीं पड़ता है, बस ये रीडेबिलिटी के लिए जो है चीज़ें ऐड कर दी गई हैं। और यहाँ पर देखिए हमें जो है बार बार माइनस वन की भी पावर सॉल्व करते रहेंगे और उसी को हमने k के साथ मल्टीप्लाई कर देना है। तो इसी तरीके से हमारा जो है सिर्फ ये वाली चीज़ आ गई है, एक जे कैलकुलेट हुआ है फिर के के साथ जे की मल्टीप्लिकेशन हुई है। बाकी कल वाले प्रोग्राम में और आज वाले प्रोग्राम में कोई डिफरेंस नहीं है। इसको अभी अगर मैं रन कर देता हूँ तो यहाँ पर करते हैं टू, यहाँ पर देते हैं थ्री, तो माइनस फाइव आ जाता है। इसके बाद भी अगर मैं कोई और भी चीज़ की रन करने की कोशिश करता हूँ, जैसे two raise to power four कर देता हूँ, तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो है आंसर आ जाता है। फिर उसके साथ साथ जो हमने तीसरा मेथड किया था, इससे पिछले वाले क्लास में भी मैंने कल वाली क्लास में भी बताया था, जो तीसरा मेथड था वो ये था कि हम बार बार मल्टीप्लाई करके जो है उसका आंसर निकालेंगे। तो आज भी हमें क्या करना है, आज भी हमें वही चीज़ें करनी है और उसके साथ बस जो है हमारा सारा का सारा प्रोग्राम सेम रहेगा, बिल्कुल यहाँ तक फंक्शनैलिटी सेम रहेगी एस के, सिर्फ जो एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस हुई वो L is equal to minus one. और यहाँ पर जो था हम बार बार मल्टीप्लाई कर रहे थे, तो पावर के लिए जो हमने जनरेट किया था वो बार बार मल्टीप्लिकेशन की थी, तो इस केस में यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ माइनस वन के साथ जो टर्म होगी उसकी बार बार मल्टीप्लाई हो जाएगी। और इसी केस में अगर मैं आंसर निकालता हूँ तो जैसे यहाँ पर दे देते हैं तो ये आंसर आ जाता है। अगर इसी को अगर मैं चेंज करके दिखा देता हूँ आपको कि जैसे मैं टू दे देता हूँ या फोर दे देते हैं तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी है आपका आंसर आ जाता है। तो ये था हमारा सारा प्रोग्राम और सारी चीज़ों का आंसर जैसे जैसे जिस तरीके से आया था। तो आई होप आपका कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। देखने में आपको लगा होगा कि प्रोग्राम में कुछ ज़्यादा करना पड़ेगा, सिर्फ हमें जो है सिर्फ एक माइनस वन की जो है वो टर्म इंट्रोड्यूस की गई है और सेम चीज़ हमारे से हो जाएगी। और अगर मैं इससे जो अगला प्रोग्राम बना देता हूँ उसका भी ग्लिम्स आपको यही दे देता हूँ कि यहाँ पर भी क्या है, देखिए जो आई की वैल्यू यूज़ कर रहे हैं, जो ऊपर वाली सीरीज़ है, ये वाली जो सीरीज़ है इसमें से वन निकाल दिया वो आराम से हम निकाल देंगे। जो ऊपर वाली सीरीज़ है और नीचे वाली सीरीज़ में कोई भी डिफरेंस नहीं है, सिर्फ आपका जहाँ पर स्क्वायर आ रहा है, जो ऊपर पावर है वो डिवाइड हो रही है। तो नेक्स्ट वाले प्रोग्राम में भी ज़्यादा कुछ करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ रही है। और यहाँ पर जो है ये शायद मिस्टेक मिलेगी, क्योंकि अगर इस तरीके से हम करेंगे तो यहाँ पर माइनस वन ज़रूर आना चाहिए, प्लस में आएगा माइनस में आएगा, फिर इस तरीके से काम हो जाएगा। तो ये वाली आई होप आपका जो है कंसेप्ट और प्रोग्राम क्लियर हो गया होगा। अगर आपको इस मामले में कोई भी डाउट है तो श्योरली आप कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि कहाँ पर क्या कोई डाउट है। और अगर आप चैनल पर पहली बार हैं और पहली बार देख रहे हैं और तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको आने वाले सारे प्रोग्राम की, सारे लेक्चर्स की सबसे पहले नोटिफिकेशन है वो मिल जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you all, thank you for watching.